नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कुछ और ज़रूरी जानकारियाँ आपके लिए तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। तो जैसे कि तकरीबन एक से डेढ़ घंटे से ज़्यादा हो चुका है ये गाइडलाइन जो है लगातार ग्रुपों में साझा की जा रही थी और गाइडलाइन जो है फाइनली जारी हो चुकी हैं, साइट पर भी आपको देखने को मिल जाएंगी। जो पीजी के और बीटेक के एग्जाम्स होने हैं उनको लेकर गाइडलाइन आ चुके हैं, ब्लेंडेड मोड में एग्जाम होंगे। अभी जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अब भी कंफ्यूज थे, तो उम्मीद करते हैं कि सबकी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। तो जो पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर के और इंजीनियरिंग कोर्स के जो अप्रैल में एग्जाम होने वो ब्लेंडेड मोड से होंगे, यानी कि जिसने ऑनलाइन देना है ऑनलाइन दे, जिसने ऑफलाइन देना है ऑफलाइन दे। लेकिन कुछ बदलाव किए गए हैं जिनकी वजह से छात्र जो है चिंतित भी हैं, लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सारी बातें जो आपको बताई जा रही हैं तो ध्यानपूर्वक ध्यानपूर्वक आप ज़रूर सुनें। जो छात्र ऑफलाइन का ऑनलाइन या ऑफलाइन का सेलेक्ट करेंगे उसके संदर्भ में संबंधित चेयरपर्सन डिपार्टमेंट जो भी इंस्टीट्यूट या कॉलेज के होंगे उनके द्वारा 26 मार्च तक छात्रों से राय ली जानी जरूरी है कि कौन सा छात्र किस मोड से एग्जाम देगा। अगर कोई ऑफलाइन देगा तो उसके लिए सारी जिम्मेदारियाँ करना, सारी अरेंजमेंट करना की जिम्मेदारी संबंधित कॉलेज डिपार्टमेंट की होगी, जैसे कि क्वेश्चन पेपर अरेंज करना, आंसर बुक अरेंज करना और कोविड की सारी जितनी भी गाइडलाइंस है उनकी पालना किए जाने की बात कही गई है। और जो ऑनलाइन का मोड सेलेक्ट करेंगे उनके लिए ज़रूरी है कि वो गूगल मीट की निगरानी में पेपर दें। अगर डिस्कनेक्ट हुए, डिसअपियर हुए तो यूएमसी बना दी जाएगी। ये चेंजेस जो किए गए कहीं ना कहीं इसकी वजह से छात्रों में चिंता पैदा हुई है, लेकिन आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे मेन बात यह है कि आपके पास प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। अगर आपके पास ना हो, आपके किसी दोस्त के पास बेटर इंटरनेट कनेक्शन हो तो आप उसके पास जाके एग्जाम दे सकते हैं। इसमें ज़्यादा चिंता करने वाली बात नहीं है। अगर आपके पास बढ़िया इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप किसी दूसरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सिर्फ बातें इसलिए कही गई हैं कि कहीं ना कहीं छात्र चिंतित हों और गलती से गलती कर दें। तो आप सभी से आग्रह है कि धैर्य बनाए रखें और शांतिपूर्वक तरीके से अपना कार्य करें, अपनी तैयारी जारी रखें। प्रैक्टिकल वगैरह पहले ही कंडक्ट करवा लिए जाना चाहिए, बात इसमें कही गई है। रोल नंबर स्लिप अटैच करनी है आंसर बुक के साथ। गूगल फॉर्म बनाना है पीडीएफ सबमिट करवाने के लिए। जो एक्स स्टूडेंट हैं या फिर जो दूसरे कॉलेजों में शिफ्ट हो गए थे, जिनके कॉलेज बंद हो गए, या फिर कुछ ऐसे छात्र जैसे कि हिसार डिस्ट्रिक्ट के कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो KUK के अंडर एडमिशन हुए थे उनके, लेकिन उनके कॉलेज जो है अब जीजेयू के अंडर है, लेकिन वो अभी भी KUK के स्टूडेंट हैं। वो स्टूडेंट या ऐसे स्टूडेंट जिनके कॉलेज बंद हो गए हैं, उनके एग्जाम सेंटर दूसरे कॉलेजों में आते थे, तो ऐसे सभी छात्रों को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है, एग्जाम सेंटर में डिटेल देनी है, अपना name, roll number, subject, email ID, mobile number, WhatsApp number, ये सारी जानकारी देनी और बीस रुपये की रजिस्ट्रेशन फीस देनी होगी। तो यहाँ पर देखिए, department institute college will get the information field from the students either in offline mode और थ्रू ऑनलाइन मोड। ऑनलाइन मोड यानी कि गूगल फॉर्म के जरिए, ऑनलाइन या ऑफलाइन के जरिए छात्रों से जानकारी एग्जाम सेंटर वाले सबमिट करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन फीस बीस रुपये की ली जानी है।
जो भी संबंधित एग्जाम सेंटर अलॉट किया जाएगा उसके द्वारा फ़ीस ली जानी है। क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करने से पहले अपने साफ तौर पर देख लेना है कि जो आपको क्वेश्चन पेपर मिला है वो सही मिला है। अगर आपको गलत मिला है तो जहाँ से आपको क्वेश्चन पेपर प्राप्त हुआ है, जिस भी एग्जाम सेंटर की तरफ से, टीचर की तरफ से आपको भेजा गया तो उसको आपने तुरंत बता देना है। अगर आपको गलत क्वेश्चन पेपर मिलता है तो सही क्वेश्चन पेपर आपने अटैम्प्ट करना है। और इसमें जो बड़ा चेंज जो किया गया है वो ये किया गया कि जो टाइमिंग है वो चार घंटे ही कर दी है। तो इसको लेकर अंदाज़ा यही है कि हंड्रेड परसेंट अटैम्प्ट करने की बात सामने आ रही है। तो इसको लेकर भी आपको ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। एडमिट कार्ड भी आपके जल्द जारी हो जाएंगे। और मैक्सिमम जो पेज होंगे वो आप 36 पेज यानी कि 36 पेज इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी डिटेल्स आपकी लिखी होनी चाहिए, लेकिन आपने कहीं पर भी अपना मोबाइल नंबर नहीं लिखना आंसर बुक पर, अदरवाइज यूएमसी बन जाएगी। हर एक सीट पर आपके आंसर शीट के हर एक पेज पर सिग्नेचर होने ज़रूरी हैं, सारी डिटेल्स लिखी होनी ज़रूरी हैं। और गूगल फॉर्म के जरिए जब आप पीडीएफ सबमिट करेंगे तो जो कुछ जानकारियाँ मांगी जाएँ वो सारी आपने भरनी है, जैसे name, roll number, class, semester, code of paper, subject name, date of exam, तो ये सारी जानकारी आपने भरनी है। पीडीएफ बनाने के लिए आप इन ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं, Microsoft Office Lens, Adobe Scan app, we flat app, इसके अलावा और किसी ऐप का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपको सूटेबल लगे। एडमिट कार्ड पर सिग्नेचर होना, सिग्नेचर करने ज़रूरी है, फ़ोटो लगानी ज़रूरी है, तो ये बात का भी आप ध्यान ज़रूर रखें। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने गलती की है, तो आपसे आग्रह है कि जो पीजी वाले या बीटेक वाले स्टूडेंट्स हैं वो ये गलतियां ना करें। और उम्मीद यही है कि वो छात्र ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि उनको भी पता है कितने भारी भरकम फीस वो भरते हैं। चार घंटे के टाइम के दौरान आपका सारा काम हो जाना चाहिए। लेट आंसर शीट जो है एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। गूगल फॉर्म में जानकारियाँ भरनी है और जो ऑनलाइन मोड के जरिए एग्ज़ाम देंगे उनको जो है वेबकैम के सामने बैठना है, यानी कि गूगल मीट के जरिए जितनी देर तक उनका पेपर होगा, यानी कि अगर किसी छात्र का सवा तीन घंटे में कंप्लीट हो जाता है तो सवा तीन घंटे तक, किसी का साढ़े तीन घंटे में कंप्लीट होता है साढ़े तीन घंटे तक, जितनी देर में जिस छात्र का एग्ज़ाम चलेगा उतनी देर तक उसने गूगल मीट ज्वाइन करके रखनी है। जैसे ही एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद टीचर को बता देना है कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद टीचर बताएंगे कि या तो आप इसको लीव कर दो या फिर बैकग्राउंड में चलने दो, अपनी पीडीएफ सबमिट करवा दो। तो जैसे ही एग्जाम खत्म हो जाए तो टीचर को ज़रूर बता देना है। मोबाइल नंबर वगैरह नहीं लिखना है, जो ग्यारह नंबर पॉइंट में बातें बताई गई हैं वही लिखनी है, जैसे कि आपका name, roll number, code of paper, date of exam, total number of page written by candidate, ये सारी जानकारी भरनी है। मोबाइल नंबर नहीं लिखना है, अदरवाइज यूएमसी बन जाएगी। ब्लू ब्लैक पेन का इस्तेमाल करना है। रीवेल अप्लाई कर सकते हैं, जो भी निर्धारित समय अवधि होगी उसके अकॉर्डिंगली जो है छात्र रीवेल अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन इस बार जो है छात्रों के साथ भेदभाव किया गया, काफ़ी सारे रिजल्ट जो डिक्लेयर किए गए उसमें छात्रों को रीवेल अप्लाई करने का मौका बिल्कुल भी नहीं दिया गया। तो इसी कारण जो छात्रों में कहीं ना कहीं निराशा भी जरूर थी। तो इसकी कॉपी इन सभी को भेजी गई है। और अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और यूनिवर्सिटी की जो ये चालाकी है इसके बारे में भी आप अपनी राय जरूर दें। कहीं ना कहीं इतना प्रेशर छात्रों का आ चुका है, छात्र संगठनों की तरफ से प्रेशर बनाया गया, छात्रों की एकजुटता के कारण यूनिवर्सिटी पर प्रेशर बना, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने चालाकी से ये दो चीज़ें कही कि पहला यूएमसी वाला और दूसरा ये चार घंटे का पेपर लेने की बात है। तो ये कुछ एक ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको लेकर छात्र चिंतित हो सकते हैं, लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। धैर्य से काम लें, सब कुछ ठीक ठाक होगा और उम्मीद है कि जो बीटेक वाले स्टूडेंट्स हैं वो गलती नहीं करेंगे, पीजी वाले भी स्टूडेंट्स गलती नहीं करेंगे। तो काफ़ी जद्दोजहद के बाद फाइनली जो है डिसीजन स्टूडेंट्स के फेवर में आया। तो इसके लिए सभी छात्रों की एकजुटता के परिणाम स्वरूप ये संभव हो पाया। तो आप सभी का एकजुटता दिखाए बनाए रखने के लिए बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। और सभी छात्र जो है अपनी राय ज़रूर दें कि एग्ज़ाम मोड को लेकर जो गाइडलाइन जारी की गई है उसमें आपके अनुसार क्या कुछ कमियां हैं, क्या कुछ चीज़ें इंप्रूवमेंट होनी चाहिए थी। तो जैसे कि स्टूडेंट्स ये उम्मीद कर रहे थे कि पचहत्तर परसेंट अटैम्प्ट करना होगा, लेकिन कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटी ने भी अपनी तरफ से अपना पैंतरा चलाया है। तो आप सभी अपनी राय जरूर दें, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें और जो एडमिट कार्ड हैं वो भी जल्द ही अवेलेबल हो जाएंगे। उसके बाद जो है अपने एग्जाम सेंटर में जाके अपने रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।